नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन में आज बात होगी टीवी चैनलों को सरकार के सख्त संदेश की, alwar मामले में घिरी बीजेपी की, जानेंगे महाराष्ट्र में अचानक हिंदुत्व को लेकर क्यों शुरू हुई राजनीतिक लड़ाई, यूपी में अल्पसंख्यकों की कैसे परेशानी बढ़ाने की हो रही है तैयारी, बात करेंगे बुलडोजर को लेकर विदेशों में भारत की हो रही बदनामी की, राहुल गांधी की मोदी सरकार पर निशाने की और बुलेटिन के आखिर में बात महंगाई की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कर्ज को लेकर केंद्र को गलत जानकारी दे रहे हैं राज्य, केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने जताई नाराजगी, आईएएस और आईपीएस अधिकारी को भी दी चेतावनी, कर्ज को लेकर प्रमाणित जानकारी देने के दिए निर्देश। राजस्थान में सीएम पद को लेकर अशोक गहलोत का बड़ा बयान, कहा सीएम पद का लालच नहीं, सोनिया गांधी के पास रखा हुआ है मेरा इस्तीफा, उनका आदेश मिलते ही छोड़ दूंगा कुर्सी। बिहार के भोजपुर में एक साथ लहराए गए 77,900 तिरंगे, बना विश्व रिकॉर्ड। वीर कुंवर सिंह विजय उत्सव के दौरान रचा गया इतिहास, गृहमंत्री अमित शाह भी हुए कार्यक्रम में शामिल। अब रिलायंस के नहीं होंगे बिग बाजार स्टोर, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने फ्यूचर ग्रुप के साथ कैंसिल की डील, कानूनी प्रक्रिया में उलझ गई थी डील। सुर्खियों के बाद बात आज की सबसे बड़ी खबर की। देश या विदेश की कोई भी घटना हो, मामला सांप्रदायिक हो या फिर दो देशों के बीच टकराव का या कोई आपराधिक वारदात, देश के टीवी चैनल उसका निष्कर्ष पहले ही निकाल लेते हैं और कौन दोषी है इसका फैसला भी सुना देते हैं। भड़काऊ टैगलाइन चलाई जाती है और उस पर टीवी चैनलों में डिबेट कराई जाती है। सरकार ने अब इस पर आपत्ति जताई है और इसे बंद करने को कहा है। तो क्या कहा है सरकार ने, देखते हैं इस रिपोर्ट में। टीवी न्यूज चैनल्स पर इन दिनों खबरों की जगह जंग शुरू हो जाती है। जंग राजनीतिक हो या फिर रूस यूक्रेन के बीच चल रहे सैन्य संघर्ष की, उसकी हेडिंग कई बार आक्रामक और डराने वाली होती है। यूक्रेन में एटमी हड़कंप, यूक्रेन से पुतिन का परमाणु प्लान तैयार, तो कहीं देश के सांप्रदायिक नारों को ही शीर्षक बना दिया जाता है, जिसे लेकर सरकार ने आपत्ति जताई है। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्रालय ने तो बाकायदा उन हेडिंग की लिस्ट जारी कर दी है और इसके साथ ही सरकार ने सख्त निर्देश भी दिए हैं। देश के टीवी चैनल्स पर आजकल सिर्फ दो मुद्दों पर चर्चा होती है, यूक्रेन रूस के सैन्य संघर्ष की या फिर देश में बढ़ते सांप्रदायिक तनाव की। बाकी की खबरें टीवी चैनलों की दुनिया से गायब कर दी गई हैं। चैनलों पर झूठे तथ्य परोसे जाते हैं, उन पर लंबी लंबी डिबेट की जाती है और उससे भी खतरनाक टैगलाइन चलाई जाती है। टीवी चैनल्स पर खबरें कम और उछल कूद ज्यादा दिखाई देती है, जिसे लेकर अब सरकार ने भी अपना रुख कड़ा कर लिया है। खासतौर पर रूस यूक्रेन संघर्ष, नॉर्थ वेस्ट दिल्ली की घटनाओं पर जिस तरह की रिपोर्टिंग और डिबेट के कुछ न्यूज चैनलों पर दिखाई दी गई, उस पर सरकार ने ऐतराज जताया है। सूचना प्रसारण मंत्रालय ने हेडिंग की लिस्ट सामने रखते हुए कई टीवी चैनलों की कवरेज पर सवाल उठाए हैं। सरकार ने टीवी रिपोर्ट को भ्रमित करने वाला बताया है। रिपोर्टिंग की भाषा को सामाजिक रूप से अस्वीकार्य कहा है। इसे प्रोग्राम कोड का उल्लंघन माना है। सरकार ने टीवी चैनल से साफ कहा है कि कोई भी ऐसा कार्यक्रम प्रसारित नहीं होना चाहिए जिसमें मित्र देशों की आलोचना की गई हो। दरअसल इन दिनों टीवी चैनलों पर रूस की आलोचना का दौर चल रहा है। कुछ टीवी चैनल खुलकर रूस की बुराई कर रहे हैं, जबकि भारत सरकार रूस की आलोचना को तैयार नहीं है। सरकार ने कहा कि रूस यूक्रेन मामले की रिपोर्टिंग में झूठे दावे किए गए हैं, अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों का गलत हवाला दिया गया, हेडलाइंस ऐसी लगाई गई जिसका news से कोई लेना देना नहीं था। पत्रकार और एंकर मनगढ़ंत कहानियां सुना रहे हैं। दिल्ली के जहांगीरपुरी की घटना की कवरेज पर भी सरकार ने सवाल उठाए हैं। कई ऐसे वीडियो दिखाए गए जिससे सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ा। बिना पुष्टि के सीसीटीवी फुटेज दिखाई गई। एक समुदाय की फुटेज के आधार पर सांप्रदायिक तनाव को बढ़ाने वाला बताया गया। मंत्रालय ने कई हेडिंग्स को सामने रखा जो टीवी चैनल पर चलाई गई। दिल्ली और यूक्रेन मामले पर जिन हेडिंग्स पर आपत्ति जताई गई उनमें से कुछ भड़काने वाली हैं। टीवी चैनल्स की हेडिंग्स जिन पर सरकार को आपत्ति है: दिल्ली में अमन के दुश्मन कौन, बड़ी साजिश, करौली खरगोन वाया दिल्ली, अली वर्सेस बली, कहां कहां खलबली, अली बजरंग बली पर खलबली, परमाणु पुतिन से परेशान जेलेंस्की, यूक्रेन से पुतिन का परमाणु प्लान तैयार, ये रात कयामत वाली है। इसके साथ ही कई और हेडिंग्स पर सरकार ने आपत्ति जताई है। सरकार ने अपना रुख साफ कर दिया है। अब देखना यह है कि टीआरपी के खेल में खबरों से खिलवाड़ करने वाले चैनल क्या इन आपत्तियों के बाद संभलेंगे या खबरों का व्यापार इसी तरह जारी रहेगा। सरकार के निर्देश का टीवी चैनलों पर क्या असर होगा ये जल्द ही सामने आ जाएगा। वैसे विपक्षी दल दावे तो यही करते हैं कि टीवी चैनलों पर चलने वाली टैगलाइन प्रायोजित होती है और इसमें सरकार की सहमति भी होती है, लेकिन जब सरकार फंसती है तो मामले से कन्नी काट लेती है। ऐसा ही कुछ इस समय alwar में दिख रहा है, जहां बीजेपी शासित नगर पालिका ने पहले मंदिर पर बड़ा फैसला किया और जब फंस गई तो प्रशासन पर पूरा ठीकरा फोड़ दिया, लेकिन इस बार बीजेपी फंस गई है। राजस्थान में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे राज्य का सियासी पारा गर्माता जा रहा है। राजस्थान में कांग्रेस की अशोक गहलोत सरकार है और बीजेपी इस बार सत्ता पर काबिज होने के लिए हर पैतरा अपना रही है। लेकिन अभी मामला 300 साल पुराने मंदिर को गिराने का है, जिसको लेकर फिलहाल बीजेपी बैकफुट पर है, क्योंकि alwar का ये मंदिर बीजेपी बोर्ड की कार्रवाई के बाद ही गिराया गया था, जिस पर बीजेपी सफाई देती फिर रही है। इस मामले ने राजस्थान से लेकर दिल्ली तक की सियासत में उबाल ला दिया है। इस घटना को लेकर मायावती ने कांग्रेस और बीजेपी दोनों को घेरा है। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री ने ट्वीट करते हुए कहा कि राजस्थान के कांग्रेसी राज alwar में भी अतिक्रमण की आड़ में मंदिर गिराना तो कहीं बीजेपी शासित राज में दूसरे धर्म के स्थलों को नुकसान पहुंचाना व गरीबों के आशियाने उजाड़ना आदि, ये सब घिनौनी राजनीति नहीं तो क्या है, जबकि इससे हमारा संविधान कमजोर होगा। ये सब तुरंत बंद होना चाहिए।
दरअसल 22 अप्रैल को एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। वीडियो में बुलडोजर से एक मंदिर को तोड़ते हुए दिखाया जा रहा है। ये वीडियो राजस्थान के alwar जिले में राजगढ़ नगर पालिका की ओर से हुई कार्रवाई का है। alwar जिले के राजगढ़ में 17 और 18 अप्रैल को नगर पालिका ने सड़क चौड़ी करने के लिए अतिक्रमण की कार्रवाई की थी। इस दौरान राजगढ़ मेला के चौराहे से गोल चक्कर तक की सड़क के दोनों ओर से मकान, दुकान और तीन मंदिरों समेत करीब पिचासी इमारतों को बुलडोजर से ध्वस्त किया गया था। इस कार्रवाई के पांच दिन बाद तक किसी तरह की चर्चा और न ही किसी तरह का विरोध सामने आया था, लेकिन वीडियो वायरल होने के बाद विवाद ने तूल पकड़ा है। भारतीय जनता पार्टी के राज्य से लेकर दिल्ली तक के नेताओं ने प्रतिक्रिया दी। बीजेपी ने इस कार्रवाई का विरोध किया और मंदिर पर बुलडोजर की कार्रवाई के लिए राज्य की अशोक गहलोत सरकार को दोषी ठहराया है। बीजेपी के आरोपों पर कांग्रेस नेताओं की प्रतिक्रिया भी सामने आई और उन्होंने आपसी सौहार्द बिगाड़ने और मंदिर तोड़ने की घटना के लिए बीजेपी को जिम्मेदार ठहराया है। लेकिन अब इस कार्रवाई को लेकर बीजेपी और कांग्रेस आमने-सामने हैं। जहां कांग्रेस ने इस मामले से अपना पल्ला झाड़ लिया है, तो वहीं बीजेपी बैकफुट पर है। किसने मंदिर को तोड़ा, लोग सवाल पूछ रहे हैं। बीजेपी इस बार फंसती दिख रही है, इसलिए उसकी आक्रामकता कम हो गई है। दूसरी ओर कांग्रेस अब इस मुद्दे पर बीजेपी को घेरने में जुट गई है। धर्म की सियासत सिर्फ राजस्थान में नहीं हो रही, महाराष्ट्र में भी इसे लेकर राजनीतिक रस्साकशी चल रही है। हिंदुत्व के सहारे राजनीति चमकाने की कोशिश की जा रही है। पहले राज ठाकरे ने सड़क पर हनुमान चालीसा का पाठ किया और जब निर्दलीय सांसद ने सीएम आवास के बाहर इसका ऐलान किया तो क्या हुआ, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना चीफ राज ठाकरे के मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाने की मांग से शुरू हुआ विवाद अब बढ़ता ही जा रहा है। दरअसल राज ठाकरे ने कहा था कि अगर मस्जिदों से लाउडस्पीकर नहीं हटाए गए तो वो मस्जिदों के सामने बैठकर स्पीकर पर हनुमान चालीसा पढ़ेंगे। और महाराष्ट्र से उठा ये विवाद धीरे-धीरे देश के कई राज्यों में पहुंच गया और इसी बीच इस विवाद में एंट्री हुई अमरावती से निर्दलीय सांसद नवनीत राणा और उनके पति बाडनेरा से निर्दलीय विधायक रवि राणा की। दरअसल नवनीत राणा ने ऐलान किया था कि वो उद्धव ठाकरे के घर के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगी। उनके इस ऐलान के बाद हलचल मच गई और सीएम के घर मातोश्री के बाहर सुरक्षा बढ़ाई गई। इसके अलावा पुलिस ने भी नवनीत राणा को कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए नोटिस दिया था। वहीं विधायक रवि राणा और सांसद नवनीत राणा के खिलाफ शिवसेना कार्यकर्ता सड़कों पर उतर आए और उनका घर से बाहर निकलना तक मुश्किल हो गया। जबरदस्त विरोध के चलते नवनीत राणा को अपने कदम पीछे लेने पड़े और अपना हनुमान चालीसा पढ़ने वाला फैसला बदलना पड़ा। उनका कहना है कि वो अब उद्धव ठाकरे के आवास मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा नहीं पढ़ेंगी। इसके साथ ही उन्होंने महाराष्ट्र की कानून व्यवस्था की स्थिति पर सवाल खड़े कर दिए। वहीं दूसरी तरफ शिवसेना सांसद संजय राउत और महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल का दावा है कि नवनीत राणा और रवि राणा का ये ऐलान महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था को बिगाड़ने की साजिश का हिस्सा है।
अब शिवसेना और निर्दलीय सांसद के आरोपों में कितनी सच्चाई है, ये बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन महाराष्ट्र सरकार के आगे नवनीत राणा को अपने घुटने टेकने ही पड़े।
नवनीत राणा को उम्मीद थी कि हिंदूवादी संगठन उनके साथ आएंगे, बीजेपी का उन्हें सपोर्ट मिलेगा, लेकिन उनके पक्ष में कोई भी दिखाई नहीं दिया, जिसके बाद उन्होंने अपने प्रोग्राम को वापस ले लिया। कहा कि उनका उद्देश्य पूरा हो गया। सांसद भले ही अपने घर से बाहर नहीं निकल पाई हो, लेकिन यूपी की योगी सरकार ने एक विवादित मुद्दे को जरूर अपने पिटारे से बाहर निकालने का संकेत दे दिया है। तो क्या है मामला जिसे यूपी में मच सकता है घमासान, देखते हैं इस रिपोर्ट में। यूपी में जल्द ही समाप्त हो जाएगा पर्सनल लॉ, मुसलमानों के धार्मिक कानून को समाप्त करने की हो गई है तैयारी। यूपी की बीजेपी सरकार जल्द ही लागू करने वाली है यूनिफॉर्म सिविल कोड। यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने साफ कर दिया है कि यूपी में यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया जाएगा। ये मुद्दा हमारे एजेंडे में लंबे वक्त से था और अब इस पर अमल किया जा सकता है। उत्तराखंड सरकार यूनिफॉर्म सिविल कोड पर कमेटी के गठन को मंजूरी दे चुकी है और अब यही प्रक्रिया यूपी में भी शुरू होने के संकेत मिलने लगे हैं। यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि हर कोई समान नागरिक संहिता की मांग कर रहा है, इसका स्वागत कर रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार भी इस दिशा में विचार कर रही है। हम लोगों के समर्थन में हैं। ये उत्तर प्रदेश और देश के लोगों के लिए भी जरूरी है। समान नागरिक संहिता का मुद्दा बीजेपी के प्रमुख वादों में से एक है और हम इसे पूरा करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड को अगर लागू किया जाता है तो सभी धर्मों में शादी, तलाक और जमीन जायदाद के हिस्से के लिए एक ही कानून लागू होगा। इसे धर्म के आधार पर मिलने वाली छूट को समाप्त कर दिया जाएगा, जिस कारण इसे लेकर लगातार विरोध के सुर उठ रहे हैं। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया जाता है तो Muslim personal law, Parsi personal law, Christian personal law खत्म हो जाएगा। देश की राजनीति इस समय सांप्रदायिक टकराव और बुलडोजर के आसपास घूम रही है। जहां जहां सांप्रदायिक टकराव होता है वहां बुलडोजर भी पहुंच जाता है और ये एक ही वर्ग पर चलता दिखाई देता है, जिसे लेकर अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में भारत पर सवाल हो रहे हैं। भारत के सेकुलर चरित्र पर उंगलियां उठ रही हैं। तो क्यों बुलडोजर के चलते सवालों के घेरे में दिख रही है मोदी सरकार, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
उत्तर प्रदेश से शुरू हुई बुलडोजर कार्रवाई अब धीरे-धीरे बीजेपी शासित सभी राज्यों में की जा रही है और इस कार्रवाई का इस्तेमाल एक विशेष समुदाय को डराने के लिए किया जा रहा है। पिछले दिनों मध्य प्रदेश और गुजरात के बाद दिल्ली के जहांगीरपुरी में बुलडोजर कार्रवाई की गई। हालांकि सरकार ने इसे अवैध अतिक्रमण को हटाने की कार्रवाई बताया, लेकिन सच्चाई से हर कोई वाकिफ है कि ये कार्रवाई मुस्लिमों को डराने के लिए की गई थी, क्योंकि मध्य प्रदेश, गुजरात और फिर जहांगीरपुरी सभी जगह से पहले दो समुदायों के बीच झड़प की खबरें आईं और उसके बाद अतिक्रमण हटाने के नाम पर एक समुदाय के खिलाफ कार्रवाई की गई, जिसके बाद मोदी सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई और विपक्ष मोदी सरकार की नीतियों की आलोचना कर रहा है। लेकिन सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में मोदी सरकार की निंदा हो रही है।
बता दें कि बुलडोजर के इस्तेमाल को लेकर बीते कई दिनों से देश के भीतर और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में चर्चा गर्म है। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के अनुसार बुलडोजर का इस्तेमाल गरीब मुसलमानों के घरों और व्यवसाय को तबाह करने के लिए किया गया। रिपोर्ट में लिखा गया है कि आलोचकों का कहना है कि भारत की मोदी सरकार ने अल्पसंख्यक मुस्लिम समुदाय को डराने के लिए बुलडोजर का इस्तेमाल किया। टीआरटी वर्ल्ड में छपी रिपोर्ट के अनुसार बुलडोजर का इस्तेमाल लंबे वक्त से भारत की पहचान रहे धार्मिक सद्भाव और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व यानी जियो और जीने दो की नीति को खत्म करने के लिए किया जा रहा है। वहीं वेबसाइट ने एक लेख छापा है जिसमें कहा गया है कि देश की सत्ताधारी दक्षिणपंथी बीजेपी अपने हिंदू वोट बैंक को खुश करने के लिए मुसलमानों को निशाना बना रही है। इसके अलावा पाकिस्तान की news वेबसाइट डॉन ने लिखा कि भारत के कई हिस्सों में बुलडोजर चलाए जाने की घटनाओं के बारे में आलोचक कहते हैं कि ये देश के 20 करोड़ मुसलमानों को डराने की सत्ताधारी सरकार की कोशिश है। हालाँकि मोदी सरकार इन सभी आरोपों को खारिज कर रही है, लेकिन सच सबके सामने है और ये पहला मौका नहीं है जब मोदी सरकार की दुनिया में किरकिरी हुई हो। इससे पहले अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने भी भारत को चेतावनी देते हुए कहा था कि वो भारत में बढ़ते मानवाधिकारों के उल्लंघन की निगरानी कर रहा है। यानी मोदी सरकार की नीतियों की आलोचना अब दुनिया भर में हो रही है।
मोदी सरकार को देश की छवि से ज्यादा अपनी छवि की चिंता रहती है, चिंता वोट की रहती है, इसलिए उस पर सवाल उठ रहे हैं। सवाल विदेशों में ही नहीं बल्कि भारत में भी उठ रहे हैं। सरकार की नीतियों को लेकर विपक्ष उसे घेर रहा है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी तो रोज ही मोदी सरकार पर निशाना साध रहे हैं। आज उन्होंने महँगाई को लेकर फिर सवाल उठाए हैं, तो क्या कहा राहुल गांधी ने, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
देश में महँगाई और बेरोजगारी दोनों ही लगातार बढ़ रहे हैं, जिससे जनता त्रस्त है। हालाँकि सरकार का इस तरफ ध्यान ही नहीं है, लेकिन विपक्ष हर बार सरकार को इस मुद्दे पर घेरता है। लेकिन इस बार कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने मुद्रास्फीति और फिक्स्ड डिपॉजिट की दरों को लेकर मोदी सरकार पर निशाना साधा है। बता दें कि कर्ज की ब्याज दरों में गिरावट के साथ साथ बैंकों के फिक्स्ड डिपॉजिट रेट्स में भी लगातार कमी देखने को मिली है, जिसका असर सीधा जनता को ही पड़ता है, क्योंकि बैंकों के फिक्स्ड डिपॉजिट को हमेशा से सेफ माना जाता है, लेकिन वहीं अब लोगों को इसमें भी कोई फायदा नहीं मिल रहा है। अब इस मोर्चे पर राहुल गांधी ने एक बार फिर मोदी सरकार को घेरा है। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा, मुद्रास्फीति दर छह दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, एफडी ब्याज दर पाँच प्रतिशत। अपने बैंक खातों में पंद्रह लाख जमा करना भूल जाइए। पीएम मोदी के मास्टर स्ट्रोक ने आपकी मेहनत की कमाई को ध्वस्त कर दिया है। अपने ट्वीट के जरिए राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर तंज भी कसा। आपको बता दें कि पीएम मोदी ने वादा किया था कि सभी के खातों में पंद्रह लाख रुपए आएँगे। खैर, उनका ये दावा तो महज एक जुमला साबित हुआ और किसी के खाते में रुपए नहीं आए, जिसको लेकर अक्सर विपक्ष सरकार को आड़े हाथों लेता नजर आता है। लेकिन अब जिस तरह से फिक्स्ड डिपॉजिट की दरों में कमी की गई है, उसे देखकर खुद की कमाई के पैसे जोड़ना भी मुश्किल नजर आ रहा है। और राहुल गांधी अपने इस ट्वीट के जरिए ये भी समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
उन्होंने अपने ट्वीट के ज़रिए एक डेटा के आधार पर बताया कि दो लाख रुपए फिक्स करने पर 2022 में मात्र ग्यारह हजार चार सौ सैंतीस रुपए ब्याज मिलता है, जबकि 2012 में इससे बहुत ज़्यादा यानी उन्नीस हजार एक सौ बावन रुपए मिलते थे, जिसे देखकर पता चलता है कि मोदी राज में देश की जनता को क्या हासिल हो रहा है। ऐसे में सवाल तो उठेंगे ही कि कहाँ हैं अच्छे दिन, क्या वाकई ये हैं अच्छे दिन?
और बुलेटिन के आखिर में बात महंगाई की। भारत में पेट्रोल, डीजल, सीएनजी और एलपीजी सिलेंडर के दाम आसमान छूने लगे हैं, जिससे जनता त्रस्त हो चुकी है। लेकिन अब लोगों पर महंगाई का बोझ और बढ़ने वाला है, क्योंकि विदेशी गतिविधियों की वजह से अब खाने वाले तेल के दाम और अधिक बढ़ने के आसार दिखाई दे रहे हैं। यानी अब खाने का तेल भी जनता का तेल निकालने को तैयार है।
देश में आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी महंगाई काबू में होती नजर नहीं आ रही है। पेट्रोल, डीजल, सीएनजी के दामों में लगातार इजाफा किया जा रहा है, जिससे लोग गाड़ियों में सफर करने से बच रहे हैं। लेकिन बिना खाए लोग जीवन कैसे गुजार सकते हैं? मजबूरन लोगों को महंगी चीजें खरीदनी पड़ रही हैं। सब्जियों से लेकर राशन का सामान सब महंगा होता जा रहा है और अब तो खाने का तेल भी जनता का तेल निकालने वाला है, क्योंकि इंडोनेशिया ने एडिबल ऑयल और कच्चे माल के निर्यात पर रोक लगा दी है। इंडोनेशिया के इस फैसले का असर भारत पर पड़ेगा। दरअसल पूरी दुनिया में पाम ऑयल का सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इंडोनेशिया पूरी दुनिया में पाम ऑयल का सबसे ज्यादा निर्यात करता है और भारत खाद्य तेलों का सबसे बड़ा आयातक देश है। इस वक्त भारत तकरीबन 90 लाख टन पाम ऑयल आयात करता है। इसमें से 70 फीसदी पाम ऑयल इंडोनेशिया से आता है, जबकि 30 फीसदी मलेशिया से आता है। यानी इंडोनेशिया के बाद पाम ऑयल के लिए भारत को मलेशिया पर निर्भरता बढ़ानी होगी, जिससे दामों में बढ़ोतरी होने की आशंका है। लेकिन उससे पहले पाम ऑयल की कीमतों में उछाल जारी है। विदेशी बाजारों में तेजी के रुख की वजह से दिल्ली के बाजार में मांग में बढ़ोतरी के बाद सरसों का तेल, सोयाबीन तेल समेत खाद्य तेलों की कीमतों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। दिल्ली में मिलों को डिलीवरी किए जाने वाले सोयाबीन तेल के दाम में सबसे ज्यादा तीन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल की दर से तेजी दर्ज की गई है, लेकिन कीमतों में और उछाल आने वाला है, जिसका सीधा असर जनता की जेब पर पड़ेगा।
तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।